हेलो दोस्तों, मैं हूं the biker dude और आज हमारे पास है होंडा की S P one twenty five and engine की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको देखने को मिलता है 123.94 सीसी का इंजन और मैक्सिमम पावर की बात करें तो 8 किलोवाट एट 7500 आरपीएम है। वहीं जो टॉर्क है 10.9 एनएम एट 6000 आरपीएम। जो इसका फ्यूल सिस्टम है पीजीएमएफआई है। और दोस्तों इसमें आपको देखने को मिलता है E S P enhance smart power, जो कि होंडा कहता है ये बिल्कुल नया इंजन है और आपको डिलीवर करता है 16% ज़्यादा माइलेज। एंड जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है फुली डिजिटल है, इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच एक ही है। एंड वहीं इसमें आपको देखने को मिलता है silent start with A C B. Seal chain भी इसमें देखने को मिलती है जो कि जिसकी मेंटेनेंस कम होती है और ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा होती है और बहुत बढ़िया राइडिंग एक्सपीरियंस मिलता है। तो इसके डायमेंशंस की बात करते हैं, जो इसकी लेंथ है 2020 mm है, विड्थ इसकी 785 mm, height 1103 mm, wheel base 1285 mm, ground clearance 160 mm का है। वहीं जो इसका वेट है, कर्ब वेट डिस्क वेरिएंट का है 117 केजी और ड्रम वेरिएंट का 116 केजी। हम जो रिव्यू कर रहे हैं वो ड्रम वेरिएंट को कर रहे हैं। वहीं जो सीट हाइट है इसकी 790 mm की है। तो कुछ ऐसी चाबियां आती है इसके साथ, इसकी जो कीज़ है एस पी वन ट्वेंटी फाइव की। और शुरुआत करते हैं हेडलाइट से, तो आप यहाँ पे एक वाइज़र देखेंगे और होंडा की ब्रांडिंग है उस पर। और जो इसका हेडलैम्प है वो L E D D C headlamp है। इंडिकेटर्स की क्वालिटी भी बढ़िया है। देख के ऐसा लगता है इसे एक नेकेड स्ट्रीट बाइक की या इसके हेडलैम्प को एक स्पोर्टी लुक देने की कोशिश की गई है, लेकिन पूरी तरह से स्पोर्टी नहीं भी लगता। तो बढ़ते हैं इसके फ्रंट टायर की तरफ दोस्तों। जो इसमें टायर्स आते हैं वो सी एट ब्रांड के आते हैं एंड ट्यूबलेस टायर के साथ ये आती है। और जो इसका फ्रंट टायर की जो साइज़ है उसकी बात करें तो एट्टी हंड्रेड एटीन और फोर्टी सेवन पी की स्पीड रेटिंग है। और अगर बात करें तो ब्रेक की, जो फ्रंट में ब्रेक है वो ड्रम है वन थर्टी एम एम की और एक डिस्क वेरिएंट अलग आता है, लेकिन ये ड्रम वेरिएंट तो हम इसकी बात करेंगे। फ्रंट में जो सस्पेंशन है दोस्तों वो टेलीस्कोपिक देखने को मिलता है आपको। और यहाँ पे आप एक हॉर्न देखेंगे ऊपर और इंजन फ्रंट साइड से एग्जॉस्ट पाइप यहाँ से जाते हुए। तो इस साइड से आप देखेंगे इंजन और गियर बॉक्स है। जो इसका ट्रांसमिशन है 5 स्पीड ट्रांसमिशन है, 5 गियर इस बाइक में लगते हैं। एस पी वन ट्वेंटी फाइव की आप ब्रांडिंग देखेंगे वहाँ पे। और आप देखेंगे इसकी टेल लाइट है, जो इसका टेल लाइट है वो हेलोजन है, इसमें एलईडी नहीं मिलता आपको। एंड इंडिकेटर्स है दोनों साइड और ऊपर यहाँ पे बीच में होंडा की ब्रांडिंग देखेंगे। और साइड में यहाँ पे एक गार्ड भी दिया गया है जो बढ़िया एक लुक देता है बाइक को। आप इसे फुटरेस्ट भी बोल सकते हैं एक्स्ट्रा, या साड़ी गार्ड भी बोल सकते हैं।
और बाइक की दूसरी तरफ आप मफलर पे देखेंगे प्रीमियम क्रोम कवर देखने को मिलता है। और अब बात करते हैं इसके रियर टायर की दोस्तों, जो इसका रियर टायर है उसका साइज़ है एट्टी हंड्रेड एटीन और फिफ्टी फोर पी की स्पीड रेटिंग है। वहीं जो ब्रेक है रियर में ड्रम 130 एम एम की है और जो सस्पेंशन है वो हाइड्रोलिक टाइप है। और इसमें आपको सी बी एस विद इक्वलाइज़र देखने को भी मिलता है। सी बी एस बोले तो combi brake system with equaliser, जो कि जो ब्रेकिंग डिस्टेंस है उसे रिड्यूस करता है और आपको एक कॉन्फिडेंस देता है कि जब भी आप ब्रेक मारें या स्पीड में भी चलाएं तो बढ़िया ब्रेक्स लगे बाइक में। तो जो रियर फुट रेस्ट है दोस्तों, ये देखेंगे ऐसा है राउंड शेप में और क्वालिटी ऑफ मटेरियल भी इसमें बढ़िया यूज़ किया हुआ है। और इस तरफ भी आपको एस पी वन ट्वेंटी फाइव की ब्रांडिंग, ऊपर होंडा की ब्रांडिंग जो उस साइड है इंजन पे होंडा की ब्रांडिंग दिखेगी और ई एस पी की ब्रांडिंग भी दिखेगी। ई एस पी मैंने आपको बताया था दोस्तों एनहेंस्ड स्मार्ट पावर, जिसके थ्रू इसमें एक एनहेंसमेंट है इसके इंजन में और आपको 16% ज़्यादा माइलेज मिलता है। एंड इसमें आपको किक स्टार्ट भी देखने को मिलता है जो कि एक अच्छी बात है, सेल्फ स्टार्ट भी है। और दोस्तों ये देखेंगे आप इसमें जो सीट आती है वो सिंगल सीट आती है एंड काफ़ी कंफर्टेबल है, लॉन्गर राइड्स के लिए भी बढ़िया है। पीछे एक पकड़ने के लिए आपको हैंडल आता है। एंड ये इसका फ्यूल टैंक है। फ्यूल टैंक पे देखेंगे आप ग्राफिक्स बने पे हैं, ब्लू कलर का फ्लू फ्यूल टैंक है एंड उस पर रेड एंड वाइट के ग्राफिक्स बने हैं। वहीं होंडा की ब्रांडिंग और टैंक को काफ़ी मस्कुलर एक लुक देने की बढ़िया कोशिश की गई है और बढ़िया लगता है देखने में। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 11 लीटर का इसका फ्यूल टैंक है। Left side of handle bar में आप देखेंगे बटन्स, एक इंडिकेटर स्विच है, हॉर्न का स्विच है। वहीं जो इसमें आपको पास स्विच देखने को मिलता है वो integrated headlamp, beam and passing switch है। और right side of handle bar में आप देखेंगे आपको एक स्विच मिलता है, इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच। और मैंने स्टार्ट भी की थी, काफ़ी साइलेंटली स्टार्ट होती है। मैं आपको एग्जॉस्ट नोट भी इसका सुनाऊंगा। और बढ़ते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। यहाँ पे आप होंडा की ब्रांडिंग देखेंगे एंड ऊपर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो कि फुली डिजिटल है। ऐसे ये ऑन होता है तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको दिख रही है। यहाँ पे दो बटन्स दिए गए हैं, आप ट्रिप वगैरह अपनी चेक कर सकते हैं। और फ्यूल गॉज दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे गियर इंडिकेटर्स आपको दिख रहे हैं। यहाँ पे क्लॉक भी दी गई है एंड बीच में स्पीड दिखती है, ऊपर न्यूट्रल है। दोस्तों इसमें आप real time fuel efficiency, average fuel efficiency, distance to empty, service due indicator, gear position indicator और इको इंडिकेटर, आपको ये सब फंक्शंस देखने को मिलते हैं। ये आप इसमें देख सकते हैं, आपको ये इंडिकेट करेगा इसी में। इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं आती है दोस्तों। और इसमें आपको दोस्तों पांच कलर्स देखने को मिलते हैं, striking green, imperial red metallic, pearl siren blue, matte access grey metallic, athletic blue metallic. तो हम एथलेटिक ब्लू मेटालिक को रिव्यू कर रहे थे। पांच ऑप्शंस हैं, वो काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं।
जो इसमें माइलेज है दोस्तों ओनर रिपोर्टेड वो 65 किलोमीटर पर लीटर बताया जा रहा है। बाकी आप कैसे राइड करते हैं और कैसे मेंटेन रखते हैं बाइक को, उस पर भी डिपेंड करता है और बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। और वहीं बात करें इसके प्राइसिंग की तो जो इसका प्राइस है उत्तराखंड ऋषिकेश में, जो हमने ड्रम वेरिएंट अभी रिव्यू किया था, उसका प्राइस है ex showroom seventy eight thousand three fifty four. और वहीं जो इसका डिस्क वेरिएंट है, उसका प्राइस है eighty two thousand six forty nine. ये है उत्तराखंड ऋषिकेश में एक्स शोरूम प्राइस। और ये प्राइसेस हर सिटी, हर शहर, हर स्टेट में अलग अलग होते हैं, तो आप अपने नज़दीकी होंडा शोरूम में जाके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बाइक हमें प्रोवाइड की है ऑटो गैलरी होंडा, जो कि होंडा का शोरूम है ऋषिकेश में, और बहुत ही बढ़िया सर्विसेज है, स्टाफ भी काफ़ी बढ़िया है यहाँ पे। और आफ्टर सेल्स यहाँ पे सर्विस भी होती है, अगर आप यहाँ से ख़रीदते हैं और सर्विस भी करवाना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे सर्विस भी करवा सकते हैं। और आप कभी भी विज़िट कीजिए, आप देख सकते हैं और चूज़ कर सकते हैं, और जो डिस्काउंट हो सकेगा वो ज़रूर मिलेगा आपको। तो ये इसके स्पेक्स और डिटेल्स है दोस्तों, और अब मैं आपको इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ। तो ये आपने दोस्तों इसका एग्जॉस्ट नोट सुना। अब इसके कुछ फीचर्स मैं बताता हूँ जो फर्स्ट इन सेगमेंट हैं। जैसे इसमें integrated headlamp beam and passing switch दिया गया है, जो वो फर्स्ट इन सेगमेंट है या था जब ये बाइक लॉन्च हुई थी। और वहीं इसमें जो sharp LED DC headlamp देखने को मिलता है वो भी फर्स्ट इन सेगमेंट है। और वहीं इसमें साइलेंट स्टार्ट विद एसी भी है, जो साइलेंट स्टार्ट होता है वो भी फर्स्ट इन सेगमेंट है। वहीं बात करें इसका जो इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच है, एक ही स्विच में है, वो भी फर्स्ट इन सेगमेंट है एक सौ पच्चीस सीसी बाइक में। एंड फुल डिजिटल मीटर जो है वो भी फर्स्ट इन सेगमेंट है। तो काफ़ी ऐसे सारे फीचर्स है इसमें जो फर्स्ट इन सेगमेंट है। और ऑन रोड कैसा परफॉर्म करेगी जब टेस्ट राइड करेंगे वो मैंने अभी किया नहीं है। अगर आप चाहते हैं मैं करूं तो आप कमेंट करके बताइए, और कमेंट करके बताइए कौन सा कलर सबसे बेस्ट है। और इसके सिमिलर कुछ बाइक्स मैं आपको बताना चाहूँगा जो आप देख सकते हैं इसके साथ, वो होगी T V S Raider one twenty five, Honda Shine, Hero की Glamour and Bajaj Pulsar one twenty five, Bajaj Pulsar N S one twenty five. और ये सब बाइक्स आप कंसीडर कर सकते हैं इसको लेने से पहले। तो दोस्तों अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही मैं बाइक रिव्यू, बाइक इन्फॉर्मेशन डालता रहता हूँ यार। अपने भाई को सपोर्ट करो, चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आए तो शेयर करो, लाइक करो, and keep riding, stay safe and keep smiling.